अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला। Qurbani Course Part 2 में आपका खैर मकदम है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आपको मिल सके। दीनी और इस्लामी वीडियो पाने के लिए हमें ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं। कुर्बानी के जानवर में कौन-कौन सी चीज़ें खाना जायज़ है और कौन-कौन सी चीज़ें खाना मना है। खाना जो, जो जिन जिन चीज़ों का खाना मना है उन्हीं का बयान आज हम करेंगे। कुछ उसी में है हराम है, कुछ उसमें से मकरूह है, कुछ उसमें से ममनू है, कुछ नाजायज़ हैं। आज उन्हीं के बारे में बताएंगे। आला हज़रत रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, हलाल जानवर में बाईस चीज़ें जिनका खाना नाजायज़ या हराम या ममनू या मकरूह है, उन्हीं में से पहला आला हज़रत बयान करते हैं रगों का खून, उसके बाद पित्ता, तीसरा है फुकना, चौथा अलामत नर और अलामत मादा पाँचवां, छठवां है बैज़े, सातवां है गुदूद, गुदूद का माना होता है गिल्टी वगैरह, आठवां हराम मग़ज़, नौवां गर्दन के दो पुट्ठे जो कि शानों तक खींचे होते हैं, दसवां जिगर का खून, ग्यारहवां तिल्ली का खून, बारहवां गोश्त का खून के बाद ज़बह गोश्त में निकलता है, गोश्त से निकलता है, तेरहवां दिल का खून, पित्त यानी वो जर्द पानी जो पित्त में पित्ते में होता है, पंद्रहवां नाक की रतूबत जो कि भेड़ में अक्सर होती है, सोलहवां पाखाना का मकाम, सातवां Ojhadi जो कि बहुत लोग खाते हैं, ये मकरूह तहरीमी है यानी सख्त गुनाह है, अठारहवां आंतें, नौवां नुतफ़ा, उन्नीसवां नुतफ़ा, बीसवां वो नुतफ़ा जो खून बन गया हो, इक्कीसवां वो नुतफ़ा जो गोश्त का लोथड़ा बन गया हो, बाईसवां वो नुतफ़ा के पूरा जानवर बन गया हो और मुर्दा निकले या बेज़बह मर गया। Ojhadi का मसला ये है कि ना वो ख़ुद खा सकता है ना किसी मुसलमान को दे सकता है। उसकी ये वजह है कि उसमें गलाज़त और गंदगी होती है, तो वो ना ख़ुद खा सकता है ना किसी मुसलमान को दे सकता है। आज मुसलमानों में ये रिवाज हो गया है कि बहुत से मुसलमानों को ये Ojhadi दे देते हैं और मुसलमान इसे शौक़ से खाते हैं। चूँकि ये गुनाह है इसलिए गुनाह से बचना वाजिब है, मकरूह तहरीमी से बचना वाजिब है। तो मुसलमानों को ऐसे काम से बचाएं और ख़ुद भी बचें। हाँ, अगर कोई हिंदू ले जाता है तो उसको दे सकते हैं या कहीं फेंक दें जहाँ से हिंदू वगैरह ले जाएं तो कोई उसमें हर्ज नहीं। तो मुसलमान को ना दें, बाकी हिंदू को दे सकते हैं, इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। जहाँ तक हो सके मुसलमान इससे बचें और इस वीडियो को खूब खूब शेयर करें ताकि लोग इस मसले से आगाह हो सके और इस मसले पर अमल करने की कोशिश कर सकें। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू।
अगर आपको क़ुरबानी के मुकम्मल मसाइल के बारे में पढ़ना है तो आप आला हज़रत की किताब फ़तावा रज़विया जिल्द बीस का मुताला कर सकते हैं। इसमें क़ुरबानी के तमाम मसाइल ज़िक्र किए गए हैं और क़ुरबानी के हर मसले का अहाता किया गया है। आला हज़रत रज़ी अल्लाह ताला ने हर सवाल का जवाब क़ुरबानी का इस जिल्द में दिया है। आप लोग ज़रूर मुताला करें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करना ना भूलें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।